नमस्कार, आप Bihar InShots देख रहे हैं। मैं हूं परमवीर सिंह। इस वक्त की बड़ी खबर राजधानी दिल्ली से सामने आ रही है, जहां पर चुनाव आयोग के द्वारा विधानसभा उपचुनाव के तारीखों का एलान कर दिया गया है। पांच विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं, जिसको लेकर आज चुनाव आयोग ने तारीखों का एलान किया है, जिसमें से बिहार का बोचहा विधानसभा सीट भी शामिल है। बोचहा विधानसभा पर उपचुनाव होने वाला है, जिसको लेकर आज इलेक्शन कमीशन के द्वारा तारीखों का एलान कर दिया गया है। आप देख पा रहे होंगे कि नोटिफिकेशन में कि पांच विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने वाला है, जिसमें वेस्ट बंगाल के दो विधानसभा सीट है। इसके अलावा छत्तीसगढ़, बिहार और महाराष्ट्र का एक एक विधानसभा सीट शामिल है। 12 अप्रैल को वोटिंग होगी, इसके अलावा 16 अप्रैल को काउंटिंग करा लिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं यह बड़ी खबर है, क्योंकि बोचहा विधानसभा सीट को लेकर लगातार बिहार में राजनीति भी चल रही है। आपको मालूम ही होगा कि बोचहा से सिटिंग विधायक थे musafir paswan, जिनका कुछ महीने पहले निधन हो गया था, जिस वजह से यह सीट खाली है। आपको बता दें कि musafir paswan वीआईपी पार्टी से विधायक थे, तो ऐसे में बिहार एनडीए में इस सीट को लेकर झंझट चल रहा है। वीआईपी दावा कर रही है कि वो यहां से चुनाव लड़ेगी, तो वहीं तो दूसरी तरफ भाजपा के जो नेता हैं वो लगातार दावा कर रहे हैं कि बोचहा विधानसभा सीट को अपने पास भाजपा रखेगी, भाजपा का ही उम्मीदवार यहां से चुनाव लड़ेगा। तो ऐसे में बोचहा विधानसभा सीट को लेकर बिहार एनडीए में रार देखने को मिल रहा है, खास करके वीआईपी और भाजपा के नेता आपस में टकरा रहे हैं। तो देखना होगा कि आखिर बोचहा विधानसभा सीट पर किस पार्टी का उम्मीदवार चुनाव लड़ता है। आपको बता दें कि musafir paswan के बेटे हैं, वो वीआईपी पार्टी में शामिल हुए हैं। तो यह कयास लगाया जा रहा है कि वीआईपी के तरफ से musafir paswan के बेटे चुनाव लड़ सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ आरजेडी से ramai ram की बेटी चुनाव की तैयारी कर रही हैं और लगातार क्षेत्र भ्रमण भी कर रही हैं। तो ऐसे में राजद के तरफ से ramai ram की बेटी उम्मीदवार बन सकती है। वहीं भारतीय जनता पार्टी के तरफ से beby kumari लगातार दावा ठोक रही हैं। आपको बता दें कि beby kumari अभी से ही क्षेत्र भ्रमण कर रही हैं, जनता के बीच जा रही हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं आखिर कौन चुनाव लड़ेगा, यह सवाल है। तो देखना होगा कि अब तो डेट फाइनल हो गए हैं, तो अब भाजपा क्या कुछ बोचहा सीट को लेकर अपना स्टैंड लेती है कि क्या वीआईपी को यह सीट एक बार फिर से दी जाएगी या, या फिर भाजपा अपना उम्मीदवार यहां से उतारेगी, ये देखने वाली बात है। बहरहाल अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लें और बोचहा विधानसभा सीट को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बताइएगा। ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक कर लीजिएगा। धन्यवाद।